हमारे यूट्यूब चैनल ग्रह गोचर में आपका स्वागत है दैनिक पंचांग और राश्वल जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथी धर्म और संस्क्रिस्त जुड़ी कथावों का भी आनंद उठाइए तो चलिए जानते हैं आज का राशिफल सबसे पहले बात करेंगे मेश राशिकी आपके मन में नए काम की विचार आ सकते हैं हाला कि विचारों में स्थिर्ता का अभाव रहने से कुछ उल्जन अनुभाव करेंगे नौकरी या कारुबार में स्परताब बनी रहेगी भाग्यांग 6 उपाय साधुसंतों की सेवा करें प्रिशफ आज नए काम शुरू करने के लिए अनुकूल दिन नहीं है बाचित के समय जुबान पर काबू रखें आर्थिक नजरिये से दिन उत्तम रहेगा छात्रों के लिए दिन सफलता वरा होगा धार्मी कारियों में भाग लेंगे सेहत बढ़िया रहेगी भाग्यांग 5 उपाय शनिदेव की आराधना करें मिथुन आज का दिन ताजवी और स्फुर्त से परिपुरन रहेगा दामपत्य जीवन में सुख संतोष की भावना अनुभाव करेंगे आर्थिक लाव और आयोजनियों के लिए अनुपूल दिन है खर्च अधिक होगा नकारात्मक विचारों से दूर रहें भाग्यांग 3 उपाय पीपल की जड़ में गंगा जल चढ़ाएं कर्ग छोटी मोटी बात को लेकर परिवार वालों के साथ मनमुटाव हो सकता है आज कोई बड़ा फैसला लेने से बचें किसी के साथ गलस फ्हामी या वाद विबात खड़े होने की आशंका है स्वास्त संबंदिला परवाही भारी बढ़ सकती है भाग्यांग छे उपाय तामबे का कड़ा धारन करें सिंध आज का दिन आपके लिए लाबदाएक सावित होगा ऐसे में हाथ में आई उज़े आउसर को नजगमाएं बुदर्गों का अश्रवाद मिलेगा घर में मांगलिक कारी होंगे व्यापारियों के व्यापार में व्रिद्धी होगी नौकरी पेशावालों की आई में व्रिद्धी होगी भाग्यांग पांच उबाय ओम शनईन महका अजब करें कन्या बहुत दिनों से चली आ रही कोई यूजना आज साकार होगी धनमान सम्मान में व्रिद्धी होगी सरकार की तरफ से लाव होगा स्वास्थ अच्छा रहेगा ग्रियस्त जीवन में सुक्षांती बनी रहेगी सामाजिक समारों में शरी हो सकते हैं भाग्यांग तीन उपाय अनुमान चालीशा का पाठ करें चुला आज नए कारिका आरंभ कर सकेंगे परिवार के साथ किसी धार्मिक की यात्रा पर जा सकते हैं विदेश बसने वाले मित्रों यासने ही जरों के समाचार मिलेंगे स्वास्थ थोड़ा नरम गरम रहेगा संतानु की समस्याओं से चिंता उत्पन होगी भाग्यांग पांच उपाय शिवलिंग पर जल चड़ाएं व्रिशित बाणी और बिवार पर आज सयम रखना बहुत जरूरी है खान पान बे ध्यान रखें अचानक धनलाब होगा अध्यात्मिक साधना के लिए अच्छा समय है चिंतन मनन में समय वेतित करने से मानसिक शान्त मिलेगी भाग्यांग साध उपाय सरसू तेल दान करें आज का दिन पाटी और पिकनिक में गुजरेगा दामपत्य जीवन रोत्तम सुख के प्राप्ति होगी सार्मजरिक संबान और ख्यात मिलेगी बौधिक तार्किक विचारविन में होगा भागीदारी में लाव होगा घर में किसी धार्मी कायोजन की रूप रेखा बन सकती है भाग्यांग चार उपाय सफे चंदन का तिलक लगाएं मकर व्यापार दंदे के विकास और आर्थिक आयोजन के लिए आज अनुकूल दिन है आयात निर्यात के व्यापारियों को लाव होगा परिवार में हर्शोल लास का वाता बन रहेगा आर्थिक लाव होगा खानूनी उल्जनों से सचेत रहें तंदुरुस्ती अच्छी रहेगी भाग्यान चार उपाय ओम हनुमते नमह का जब करें पुम्भ तेजी से बदलते विचारों के कारण अनिरणय वाल इस्थिती रहेगी इसलिए फिलाल कोई बड़ा फैसला मत लें बिना मतलब का धन खर्च होगा इससे आर्थिक खटनाई पैदा हो सकती है कोट कचारी के मामलों में संभल कर काम लेना पड़ेगा मानहानी और धनाानी होने की आशंका है भाग्यान दो उपाय शनिदेव को सरसू तेल चढ़ाएं आज के दिन विशेश सावधानी रखने की जरूरत है पारिवारिक सदस्तों के साथ मत बेद पैदा होगा माता का स्वास्त चिंता का कारण बनेगा नौकरी में समस्याएं खड़ी होंगी धर में कोई धार्मी कायोजन होगा भाग्यान नौ उपाय काले कपड़े में विज पार्मी काई भाग्यान नौकरी में